bihar VidhanSabha chunav से जुड़े रुझान आने शुरू हो गए हैं और जिस प्रकार के आंकड़ों में बदलाव हो रहा है उसको लेकर के तमाम जितने भी राजनीतिक दल हैं उनकी भी सिरदर्दी बढ़ी हुई है। फिलहाल जिले के अनुसार हम आपको बताने जा रहे हैं कि किस जिले में कितने सीटों पर कौन आगे चल रहा है। इनमें इस वीडियो में खास तौर पर हम दो मुख्य जिलों को लेकर के चर्चा करेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी राजमोहन तिवारी जुड़ेंगे। राजमोहन से हम जानेंगे कि Bhagalpur की क्या स्थिति है। राजमोहन,
Bhagalpur में सात विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें अगर देखा जाए तो पहले जो है वो दो सीटों का चुनाव हुआ था, उसके बाद पांच सीटों पर चुनाव हुआ था। तो बात करें Bhagalpur सदर की, तो यहाँ से भाजपा आगे है उनतीस सौ आठ वोटों से। बीजेपी को यहाँ मिले हैं दस हज़ार छः सौ चालीस वोट अब तक के रुझानों में, कांग्रेस को सात हज़ार सात सौ बत्तीस और लोजपा को दो हज़ार सड़सठ। नाथनगर से जदयू राजद से अट्ठाईस सौ इकहत्तर वोटों से आगे है। राजद को यहाँ पर मिला है नौ हज़ार तीन सौ तिरपन वोट, जदयू को बारह हज़ार दो सौ चौबीस वोट, बसपा यहाँ पर तीसरे नंबर पर है, इसे तेईस सौ चार वोट मिले हैं। वहीं लोजपा यहाँ पर चौथे नंबर पर है, सोलह सौ चौहत्तर वोट उसे मिले हैं। वहीं अगर बात करें बीहपुर से, तो बीहपुर से भाजपा राजद से तीन हज़ार नौ सौ इकतालीस वोटों से आगे है। भाजपा को यहाँ पर 8,841 वोट मिले हैं, वहीं राजद को 4,900 वोट मिले हैं। गोपालपुर से जदयू राजद से 5,075 वोटों से आगे है। जदयू को यहाँ पर 11,852 वोट मिले हैं, वहीं राजद को 6,777 वोट मिले हैं। सुल्तानगंज से जदयू 1313 वोट से आगे है, यानी मार्जिन कहा जा सकता है काफ़ी नज़दीकी का है। जदयू को यहाँ पर छः हज़ार आठ सौ अंठावन वोट मिले हैं, वहीं कांग्रेस को 5,545 वोट। लोजपा अभी यहाँ पर हज़ार भी नहीं पार कर पाई है, आठ सौ इक्यासी वोट उसको यहाँ पर मिला है। कहलगांव से कांग्रेस भाजपा से 3,907 वोटों से आगे है। कांग्रेस को यहाँ पर वोट मिले हैं बारह हज़ार सात सौ उनचालीस, भाजपा को यहाँ वोट मिला है आठ हज़ार आठ सौ बत्तीस। वहीं पीरपैंती से भाजपा राजद से चौदह सौ छब्बीस वोट से आगे है। भाजपा को यहाँ पर दस हज़ार तीन सौ बहत्तर वोट मिले हैं, वहीं राजद को आठ हज़ार नौ सौ छियालीस। यानी कि अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो Bhagalpur में सात विधानसभा सीट है, वहीं कहलगांव को छोड़कर अन्य छह जगहों पर एनडीए आगे चल रही है।
तो कहलगांव का सीट किसका हो सकता है? अजीत शर्मा वहां से हैं कहलगांव से,
नहीं, वो कहलगांव से नहीं, Bhagalpur से हैं, Bhagalpur सदर से हैं और वहाँ से वो पीछे चल रहे हैं, तकरीबन तीन हज़ार लगभग वोटों से वो पीछे चल रहे हैं।
वो Bhagalpur से हैं। ठीक है, धन्यवाद राजमोहन। जिस प्रकार से चुनावी रुझान हमारे साथ सामने आ रहे हैं उसी प्रकार के आंकड़े हम आप तक प्रस्तुत कर रहे हैं। हमारे संवाददाता लगातार हमारे साथ ग्राउंड जीरो से बने हुए हैं। अब हमारे साथ हमारे सहयोगी साहुल पांडे जुड़ेंगे। ये इनके पास भी किस विधानसभा क्षेत्रों को लेकर कौन से जिला आपके साथ है?
हम Nalanda जिले की बात करेंगे। यहाँ से हमारे जो रिपोर्टर हैं उन्होंने जानकारी भेजी है। सबसे पहले Asthawa विधानसभा की बात कर लें तो जदयू के जितेंद्र कुमार और अनिल कुमार जो कि राजद से हैं, इन दोनों के बीच जो है काफ़ी कड़ी टक्कर जो है आपको बता दें कि देखने को मिल रहा है। और जो ये विधानसभा क्षेत्र है Asthawa का, यहाँ से बता दें कि जितेंद्र कुमार जो है करीब उनको चौदह हज़ार छः सौ पिचासी वोट अभी तक मिले हैं। और इसके अलावा जो इनके टक्कर में हैं अनिल कुमार जो कि राष्ट्रीय जनता दल से हैं, सात हज़ार दो सौ सतहत्तर वोट फिलहाल इन्हें मिले हैं, यानी सीधे सात हज़ार वोटों से जदयू जो है इस सीट पर आगे चल रही है और हमारे रिपोर्टर्स इस पर जो है लगातार नज़र बनाए हुए हैं। और इसके अलावा Biharsarif की सीट जो है ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण सीट है, Nalanda में आती है। और इस सीट की अगर हम बात करें तो यहाँ से डॉक्टर सुनील कुमार जो है वो भारतीय जनता पार्टी के टिकट से जो है वो मैदान में है और उन्हें जो मत मिले हैं वो सत्रह हज़ार छः सौ छप्पन अभी तक वोट उन्हें मिल चुके हैं। वहीं जो है आपको बता दें कि यहाँ से जो राष्ट्रीय दल के, राष्ट्रीय जनता दल के जो नेता हैं वो भी सुनील कुमार ही हैं, लेकिन इन दोनों का नाम एक जैसा ही है, इसलिए लगता है कि थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न हो, होने की बात कही जा रही थी। अब बता दें कि इन्हें भी लगभग लगभग दस हज़ार छः सौ तैंतीस के करीब जो है फिलहाल ईवीएम काउंटिंग में जो सामने आया है उतना वोट इन्हें मिला है। और देखें तो कांटे की टक्कर है, दस हज़ार के पास पार जो है दोनों नेता फिलहाल जो है मतदान में है, लेकिन फिर भी अभी सात हज़ार वोटों का अंतर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब बात अगर हिलसा विधानसभा क्षेत्र की कर लें तो हिलसा में आपको बता दें कि यहाँ से राष्ट्रीय जनता दल के अत्रि मुनि यानी कि शक्ति सिंह यादव, ये जो है उन्नीस हज़ार दो सौ सड़सठ वोट जो है अब फिलहाल इन्हें मिले हैं और ये आगे चल रहे हैं। लेकिन कृष्ण कृष्ण मुरारी शरण जो है वो जनता दल से खड़े हैं, वो एकदम इनके पीछे लगे हुए हैं। तीन हज़ार वोटों का अंतर दोनों में दिखाई दे रहा है। सोलह हज़ार एक सौ छिहत्तर वोट जो है फिलहाल इनको मिले हैं। इसके अलावा कुछ और सीटों की अगर बात कर लें, Rajgir की बात कर लें तो रवि ज्योति कुमार जो है कांग्रेस से लड़ रहे हैं और कौशल किशोर जो है यहाँ पर जदयू के तरफ से फिलहाल यहाँ पे कांग्रेस आगे बताई जा रही है Rajgir में खासतौर पे। इसके अलावा harnaut विधानसभा की बात करें तो हरिनारायण सिंह हैं जो कि जदयू से हैं और ये आगे हैं। ममता देवी जो कि कांग्रेस से हैं उनको पछाड़ रहे हैं ये लगातार।
माफ कीजिए, ममता देवी जो हैं वो लोजपा से हैं, पाँच हजार आठ सौ सत्रह वोट लिए हैं।
माफी चाहूंगा जी जी जी, कुंदन कुमार कांग्रेस से हैं, इनको जो है ये पछाड़ रहे हैं। और लोजपा यहाँ पर आपको बता दें कि दूसरे नंबर पर दिखाई दे रही है, यानी कि कहीं ना कहीं जदयू और लोजपा की टक्कर जो है इस सीट पर दिखाई दे रही है। अब Islampur सीट के की बात करेंगे चलते चलते चंद्रसेन प्रसाद जो है यहाँ से जदयू के उम्मीदवार हैं, राकेश कुमार रोशन जो है वो राजद के उम्मीदवार हैं और यहाँ पर जो है राजद के जो जदयू के उम्मीदवार हैं वो अपने प्रतिद्वंदी से लगातार आगे हैं, लेकिन कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है दोनों के बीच।
बिल्कुल साहुल, जिस प्रकार के रुझान हमारे सामने आ रहे हैं उसमें अभी कुछ भी स्पष्ट होना, अ, होने में अभी देर लगेगी, क्योंकि जिस प्रकार से आंकड़ों में बड़ा फेरबदल नजर आ रहा है उसके अनुसार अभी भी, अ, कुछ भी कह पाना इतना आसान नहीं होगा। जिस प्रकार से आंकड़े बदल रहे हैं, कभी आगे कभी पीछे, और जितने जो भी लीडिंग कैंडिडेट हैं वो कोई ज़्यादा मतों से, अ, आगे नहीं चल रहे हैं, इसलिए भी कुछ कहना आसान नहीं लगता। देखने वाली बात है बिहार विधानसभा का चुनाव कैसा रुझान लेकर सामने आता है, लेकिन एक बात तय है, इस बार का बिहार विधानसभा का चुनाव जो है वो एक अलग ही इतिहास रचने जा रहा है।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। अगर यह वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी साझा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सटीक जानकारी, सही बातें पहुंच सके। धन्यवाद।